आप सब कैसे हैं उमीद करती हूँ सब खेरियत से होंगे रश्मी का किच्छन में आप सब का स्वागत है आज मैं बनाऊंगी सिंपल और टेस्टी आलू और कैप्सिकम की रेसेपी तो चलिए शुरू करते हैं आज का रेसेपी तो मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज का कैप्सिकम लिया है और एक मीडियम साइज का आलू लिया है जिनको मैंने अच्छे से वाश करके बारी काट लिया है तो अभी मैं इस बड़े बोल में यह सारे कैप्सिकम और आलू को डाल दूँगी तो अभी मैं इस में नमक डाल के अच्छे से कैप्सिकम आलू और नमक को मिक्स कर लूँगी और अगर लगे के नमक थोड़ा कम हुआ है तो और थोड़ा डाल के और अच्छे से मिक्स कर लूँगी अगर लगे नमक कम हुआ तो फिर से थोड़ा डाल के अच्छे से इनको मिक्स कर लूँगी और दस मिनिट के लिए इनको रेस्ट करने दूँगी तो अभी दस मिनिट हो गया है और आलू के और कैप्सिकम से पानी भी निकल गया है तो अभी मैं इनको थोड़ा थोड़ा करके हाथ में लेके निचोड़ के इनका पानी निकाल के दूसरे बॉल में रखती जाऊंगी तो ऐसे ही इनको निचोड़ के अच्छे से इनका सारा पानी निकाल के इनको मैं दूसरे बॉल में रखती जाऊंगी तो ऐसे ही निचोर निचोर के इनका सारा पानी निकाल के मैं इन बाकी सब को भी निचोर के पानी निकाल के इस बॉल में रख लूँगी तो मैंने इनको अच्छे से निचोर के इनका सारा पानी निकाल के इस बॉल में ले लिया है तो आभी ये अच्छे से फ्राई होंगे यहाँ पे मैंने एक मेडियम प्याज को अच्छे से वाश करके बारी काट के लिया है हल्दी पाउडर लिया है मीर्ची पाउडर लिया है यहाँ पे मैंने मास्टर डोयल का बड़ा एक चमच तेल लिया है नमक लिया है जीरा लिया है दो हरी मिर्ची लिया है और थोड़ा दनी और पुदिने को बारी काट के लिया है जब ये गरम हो जाए तो तब इसमें तेल को डाल दूगी तब मैं इसमें प्याज को डाल दूगी और अच्छे से इसको चम्मस से मिला दूँगी जब ये प्यार थोड़ा फ्राई हो जाए तो तब मैं जीर्या और हरी मिर्ची को डाल दूँगी और अच्छे से चम्मस से इनको मिला दूँगी तो अभी मैं इनमें मसाले को डाल दूँगी तो यहाँ पे मैं नमक एक चम्मस डालूँगी और थोड़ा आदा चम्मस डालूँगी यहाँ पे मैं मिर्ची पाउडर आदा चम्मस से तोड़ा जादा डालूँगी और हल्दी पाउडर आदा चम्मस ही डालूँगी और अच्छे से इनको मिला दूंगी तो अभी मैं इन में आलू और केप्सिकम सब डाल दूंगी तो मैंने सब आलू और केप्सिकम को डाल दिया और जो इनका पानी निकला है उसको मैं फेक दूंगी और चमस से अच्छे से इनको मिला दूंगी आलू और केप्सिकम एक साथ फ्राई करने से ये बहुती टेस्टी एक सबजी बनता है तो अभी मैंने इन सब को अच्छे से मिला दिया है तो अभी मैं एक डखकन से दस मिनिट के लिए डखके रखूंगी इनको और 10 मिनिट के बाद मैं डक्कन हटा के देखूंगी तो अभी 10 मिनिट हो गया है और मैं डक्कन हटा के देखती हूँ तो ये लगबग आदा पक चुका है तो इसको और थोड़ा चम्मस से चला के बिना डक्कन के ऐसे ही थोड़ा और फ्राई कर लूँगी तो अब ये फ्राई हो चुका है और मैं इसका गेस आफ करके इसको उतार लूँगी तो अभी मैंने इसको उतार लिया है और एक प्लेट में सारे केपसिकम और आलू को डाल दूँगी तो मैंने सारा आलू और केपसिकम को एक प्लेट में ले लिया है तो लीजिए बनके रेडी हो गया सिम्पल और टेस्टी आलू और केपसिकम की सबजी तो अभी मैं इसमें दनिय से और पुदिने से गार्णिश कर लूँगी तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को आज का मेरा रेसिपी अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाली सारी रेसिपी इसकी नौटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे आप लोगों को तो फ्रेंड्स अल्ला हाफिज और दुआओं में याद रखिएगा